Hey what's up guys, Anuj here और आज की वीडियो में बात करने वाले हैं कि किस तरीके से आप लोगों को Coding की PRACTICE करनी चाहिए। The best way, the ultimate way, the ultimate guide to practice Coding आज की वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं। जब हम PRACTICE कर रहे होते हैं Coding की, हमें पता है PRACTICE करना बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होता है किसी भी प्रोग्रामिंग जर्नी का। लेकिन जब हम PRACTICE कर रहे होते हैं तो मेरे पास ऐसे डाउट्स आ रहे होते हैं। इवन मैं खुद जब मैं अपनी प्रोग्रामिंग की PRACTICE वाली जर्नी वाले फेज में था तो ऐसी चीज़ें हो रही होती थी जो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ कि हम जाते हैं अलग अलग वेबसाइट्स के ऊपर, घंटे बिता रहे होते हैं और घंटों बिताने के बाद भी कुछ एक अच्छा आउटपुट निकल के नहीं आ रहा होता है at the end of the day. हम PRACTICE कर लेते हैं क्वेश्चंस की, लेकिन फिर भी अंदर एक सेंस ऑफ सेटिस्फैक्शन नहीं रहता, एक सेंस ऑफ डाउट तभी भी रहता है कि ये क्वेश्चन दोबारा कहीं आ गया तो शायद ना हिले हमसे। हम PRACTICE करने जा रहे होते हैं क्वेश्चंस की, लेकिन क्वेश्चंस नहीं हिल रहे होते हैं, लॉजिक समझ नहीं आ रहा होता है। और ये सब होता है, ये सब आप देखोगे ना इस सबका रूट कॉज क्या है, तो इन सब का रूट कॉज निकल के आता है कि आप लोग PRACTICE ठीक से नहीं कर रहे हो। ये सब मेरे साथ खुद भी हुआ है, ठीक है, ये सब होता था पहले, लेकिन अब सिनेरियो एकदम चेंज हो चुका है। अब मेरे साथ ऐसा है कि अब अगर कल भी मेरा एक इंटरव्यू है तो भी मुझे एक इनफ कॉन्फिडेंस है कि ठीक है, ये को, ये Coding का इंटरव्यू है, ये निकाल लूंगा मैं, ठीक है। PRACTICE इनफ हो गई है और किस तरीके से PRACTICE करनी है ये नॉलेज हो गई है। तो आज आपको मैं बहुत अच्छे से गाइड करने वाला हूं और बहुत बढ़िया रिसोर्स बताने वाला हूं कि आप लोगों को किस तरीके से, अगर आप लोगों को टॉपिक वाइज PRACTICE करना है तो किस तरीके से जाना है, अगर आप लोगों को, अ, कंपनी वाइज PRACTICE करना है तो किस तरीके से आगे बढ़ना है, और द बेस्ट वे और बेस्ट रिसोर्स आज की वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं, ठीक है। तो जिस रिसोर्स की मैं बात कर रहा हूं ये आप लोगों को ऑलरेडी पता है, काफी फेमस है। आप लोग अगर इंजीनियरिंग में कहीं भी हो, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग से कहीं भी रिलेटेड हो, तो आप लोगों को इस वेबसाइट के बारे में पता होगा। अभी तक आप लोगों ने गेस भी कर लिया होगा, जी हाँ, GeeksforGeeks। और आप लोगों को पता इसलिए है क्योंकि ये one of the best website है, इसीलिए आप जानते हो इसको। कुछ भी सर्च करते हो तो आप लोगों को GeeksforGeeks मिलता है। लेकिन आप बोलोगे भैया PRACTICE की बात कर रहे थे हम, GeeksforGeeks तो ऐसा नहीं है कि आर्टिकल्स जब भी कुछ ढूंढना होता है तो हमें वहीं के वहीं गूगल सर्च करते हैं और GeeksforGeeks मिल जाता है। PRACTICE भी कर सकते हैं GeeksforGeeks के ऊपर। तो हाँ, PRACTICE वाले प्लेटफॉर्म को GeeksforGeeks ने अब काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव कर दिया है और आज हम PRACTICE on GeeksforGeeks की बात कर रहे होंगे। देखो, जब भी आप PRACTICE करने जाते हो ना, तो PRACTICE करने के लिए तीन चीज़ों का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। पहले वो तीन चीज़ों की बात कर लेते हैं, देन हम GeeksforGeeks की PRACTICE की बात कर रहे होंगे, ऑलराइट, और किस तरीके से आप लोगों को बेस्ट PRACTICE करनी चाहिए उसकी बात कर रहे होंगे। सबसे पहले PRACTICE करने आते हो तो तीन चीज़ों का ध्यान रखना। सबसे पहली चीज़ कि जब भी आप PRACTICE करने जा रहे हो तो आप लोगों को पहले उस कंसेप्ट की, जिस भी कंसेप्ट के ऊपर आप क्वेश्चन PRACTICE करने वाले हो, उसकी इनफ नॉलेज होनी चाहिए, उसकी बेसिक, उसकी theory आप लोगों को पता होना चाहिए, उसके कुछ कुछ ईजी सॉल्व एग्जाम्पल्स भी आप लोगों ने देख लिए होने चाहिए पहले से ही। उसके बाद ही आप लोगों को अंदर घुसना है। आप लोगों को पता है बाइनरी सर्च पढ़ना है, ठीक है, बाइनरी सर्च ट्री पढ़ना है। आप लोगों को पता है बाइनरी सर्च ट्री कि जब तक मैं PRACTICE नहीं कर लूंगा तब तक बाइनरी सर्च ट्री का कंसेप्ट मेरा नहीं होने वाला, ठीक है। क्वेश्चन अगर मैं theory पढ़ के चला गया और इंटरव्यू में आ गया तो मैं कहीं ना कहीं गलती कर दूंगा, बेस केसेस में कहीं ना कहीं मैं गलती कर दूंगा। आप लोगों को यकीन नहीं होता तो आप लोग खुद ट्राई कर सकते हो, delete a node in binary search tree का कोड अगर आप लोग करने बैठोगे तो मेजोरिटी ऑफ लोग गलती कर रहे होंगे कहीं ना कहीं, ठीक है।
तो PRACTICE वहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट होती है, लेकिन PRACTICE से पहले आप लोगों को पता होना चाहिए कि बाइनरी सर्च ट्री होता क्या है। आप लोग डायरेक्टली क्वेश्चन में जंप नहीं करोगे, तो इसलिए theory आप लोगों को पता होनी चाहिए। ये था पहला पॉइंट। सेकंड पॉइंट है कि आप लोगों को डायरेक्टली मीडियम या हार्ड क्वेश्चंस नहीं करने हैं, आप लोगों को पहले ईजी क्वेश्चंस करने होते हैं, उसके बाद आप लोग मीडियम, देन उसके बाद हार्ड क्वेश्चंस करो, ठीक है। इससे होगा क्या कि आप लोगों ने इनफ ईजी क्वेश्चन कर लिया ना, तो आप लोग कब मीडियम में पहुँच जाओगे, कब मीडियम क्वेश्चंस आप लोगों से हिलने लगे आप लोगों को पता भी नहीं चलेगा। और जैसे जैसे आप लोग मीडियम क्वेश्चंस भी आप लोग इनफ कर लोगे तो आप लोगों से हार्ड क्वेश्चंस भी बनने लगेंगे, ठीक है। ये कोई ऐसी फाइन लाइन नहीं है जिसको आप लोगों को ऐसे स्टेप मार के क्रॉस करना होता है, ऐसा नहीं है। बहुत ही वेग लाइन है, आप लोग कब ईजी वाली टेरिटरी से निकल के मीडियम में पहुँच के आप लोगों को खुद पता नहीं चलता, ठीक है। I am telling you this by a lot of experience. And the third point is stay consistent. कभी भी कंसिस्टेंसी को ब्रेक नहीं होने देना है। अगर आप लोगों को कॉन्फिडेंट रहना है कि कल मेरा इंटरव्यू और कल मैं इंटरव्यू को क्रैक कर दूँगा, ये इस टाइप का कॉन्फिडेंस चाहिए, तो कभी भी कंसिस्टेंसी को ब्रेक नहीं होने देना। मेरी कंसिस्टेंसी अभी तक ब्रेक नहीं हुई है, ठीक है। मैं अब मेरे को हो गए दो तीन साल हो गए कॉलेज छोड़े हुए, ठीक है, और काफ़ी टाइम से तो कंपनीज भी छोड़ रखी है, लेकिन फिर भी कंसिस्टेंसी को ब्रेक नहीं होने देता हूँ मैं। क्वेश्चंस हमेशा कुछ ना कुछ मेरे दिमाग में रहते हैं, कभी भाई के साथ PRACTICE कर रहा हूँ क्वेश्चंस, या फिर कभी खुद कुछ कोई क्वेश्चन बढ़िया मिल गया और उसके बारे में सोच रहा हूँ। तो ये कंसिस्टेंसी कभी ब्रेक नहीं होने देनी और PRACTICE भी करना है, ठीक है। थोड़ा बहुत कीबोर्ड पे भी टाइप करना है, दिमाग में सोच के नहीं होता है, ठीक है। दिमाग में अगर आप लोगों ने सोच लिया तो जब एक्चुअल इंप्लीमेंटेशन की बात आएगी तो शायद ना हो आपसे। तो ये तीन चीज़ों का ध्यान रखना है और ये तीनों की तीनों चीज़ें ही फुलफिल हो रही होती है हमारी GeeksforGeeks वाली वेबसाइट से। अब बात करते हैं GeeksforGeeks के अंदर कैसे PRACTICE कर सकते हैं। तो अगर आप GeeksforGeeks खोलोगे ना, geeksforgeeks.org, तो आप लोग बोलोगे भैया इसके अंदर तो इतनी सारी चीज़ें हैं कि समझ नहीं आ रहा होता कहाँ से स्टार्ट करें और कहाँ ख़त्म करें। तो हाँ बिल्कुल आप लोगों का सोचना बिल्कुल सही है, क्योंकि यहाँ पर देख रहे हो इतनी सारी चीज़ें, data structure, algorithm, interview preparation, इन्होंने काफ़ी अच्छा सेगमेंट में डिवाइड कर रखा है, क्योंकि काफ़ी ब्रेथ ऑफ नॉलेज है इसके अंदर, ठीक है, ब्रेथ ऑफ नॉलेज भर के है इसके अंदर। तो आप लोगों को अपना एक पाथ चूज करना बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन मैं आज आप लोगों को दिखाने वाला हूँ एक दूसरा variant of GeeksforGeeks, एक दूसरा page of GeeksforGeeks, जहां पर सब कुछ बहुत ही ज़्यादा स्ट्रीमलाइंड है और एक वे बताने वाला हूँ कि इस तरीके से ही आप लोगों को PRACTICE करना चाहिए, ठीक है। तो ये है W W W dot geeks for geeks dot O R G. इस पर नहीं जाना है, हमें जाना है practice dot geeks for geeks dot O R G पर, ठीक है। और उस पर जाने के लिए ये आप कोर्सेज पर क्लिक करोगे ना तो आप लोग practice dot geeks for geeks dot O R G में आ जाओगे। ये है practice dot geeks for geeks dot O R G और ये है इनका होम पेज। इसको बुकमार्क कर लो, मैंने बुकमार्क किया हुआ है, ठीक है। इससे आप लोग बहुत जल्दी इस पर रीच कर जाओगे। तो ये है वो पेज और यहाँ पर आप देख रहे हो इतने सारे ऑप्शंस अब नहीं है इसके अंदर, बहुत ही ज़्यादा फाइनाइट चीज़ें हैं। और इसके अंदर हम बात करने वाले हैं सिर्फ दो चीज़ों की, मेजरली दो चीज़ों की मैं बात करने वाला हूँ आप लोगों के सामने, एक प्रॉब्लम्स वाले पार्ट की और एक पीओटीडी वाले पार्ट की। पहले हम बात करते हैं प्रॉब्लम्स की। पीओटीडी मतलब प्रॉब्लम ऑफ द डे।
काफ़ी बढ़िया इन्होंने बना दिया। और जो मैंने तीन चीज़ें आपको बताई है ना कि आप लोगों को स्टार्ट करना है लर्निंग theory, theory तो आप लोगों को पता ही GeeksforGeeks के ऊपर। देन उसके बाद आप लोगों को इस पर प्रैक्टिस करनी है, question easy, medium, hard, company wise practice करनी है तो भी आप लोग बहुत ईजिली कर सकते हो। And then finally being consistent, उसके अंदर भी अब ये हेल्प करता है GeeksforGeeks, तो इसीलिए इसकी बात हम कर रहे हैं आज, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले, अ, अगर हम प्रॉब्लम्स वाले सेक्शन में जाएंगे तो यहाँ पर हमें दिखेगा बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं। हर प्रॉब्लम को काफ़ी अच्छे से, अब यूआई काफ़ी ज़्यादा चेंज हो चुका है, ठीक है। जब मैं कॉलेज में था मुझे याद है इतना अच्छा सुंदर सा यूआई नहीं था और काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन रहती थी कि कभी कहीं हो कभी कहीं हो। तो अब वो चीज़ यूआई के मामले में बहुत बेटर हो गई है और अब आप लोगों के पास मल्टीपल फीचर्स इसके अंदर डाल दिए गए हैं। सबसे पहले प्रॉब्लम टाइप, अगर आप लोगों को फुल प्रॉब्लम सॉल्व करनी है, मतलब पूरा का पूरा कोड खुद से लिखना है, पूरा का पूरा क्लास से लेकर फंक्शन तक सब कुछ खुद से लिखना है, देन फुल प्रॉब्लम्स में आप जा सकते हो। अदरवाइज आप लोगों को सिर्फ एक फंक्शन सॉल्व करना है, जो कि आजकल देख रहा हूँ मैं मल्टीपल कंपनीज के जो, अ, कोडिंग कॉन्टेस्ट होते हैं, अ, उनके अंदर वो डायरेक्टली फंक्शनल क्वेश्चन ही दे रहे होते हैं। कोडिंग टेस्ट के अंदर कोडिंग, अ, डायरेक्टली फंक्शनल प्रॉब्लम्स हो रही होती हैं, तो वो आप लोग डायरेक्टली प्रैक्टिस कर सकते हो। ऑलराइट, अ, इसके अलावा आप बुकमार्क कर सकते हो प्रॉब्लम्स को। देन डिफिकल्टी लेवल आप सेट कर सकते हो, स्कूल, मीडियम, ईजी, हार्ड ऐसे करके। एंड देन आप सॉर्ट कर सकते हो इन क्वेश्चंस को on the basis of submissions, किसके सबसे ज़्यादा सबमिशंस हुए हैं, किसके सबसे ज़्यादा एक्यूरेसी है और कौन सा न्यूएस्ट क्वेश्चन है, इस तरीके से। तो ये सारे फीचर्स तो ऑलरेडी थे इसके अंदर। देन आप लोगों की कंपनी वाइज आप प्रैक्टिस कर सकते हो, अगर आप लोगों की कोई कंपनी आ रही है तो उसके हिसाब से आप प्रैक्टिस कर सकते हो। अब मैं जरा अंदर जाके दिखाता हूँ कि किस तरीके से अब यूआई एकदम ट्रांसफॉर्म हो गया, सब कुछ चेंज हो गया, ठीक है। ओके, तो ये क्वेश्चन है जैसे कि चेक फॉर बीएसटी। इसके अंदर अगर आप लोगों ने GeeksforGeeks को काफ़ी दिनों से खोल के नहीं देखा है ना, तो काफ़ी ज़्यादा रिफॉर्म हो चुका है पूरा का पूरा सिस्टम, ठीक है। अब एडिटोरियल वगैरह और सबमिशन वगैरह और डाउट सपोर्ट का सब कुछ इन्होंने अलग अलग सेक्शन बना दिया है। यूआई रिफॉर्म हो गया। एक और चीज़ पहले मुझे याद है, अ, जो टेस्ट केसेस वगैरह हुआ करते थे, टेस्ट केसेस ऐसे भी थे कि कुछ कुछ दो तीन टेस्ट केसेस पे ही सॉल्व किया और मल्टीपल टेस्ट केसेस पे हो सकता है कि हमारा कोड रन ना होता हो। अब वो चीज़ भी ठीक हो गई है, आप लोगों के मल्टीपल टेस्ट केसेस इसके अंदर डाल दिए गए हैं, ठीक है। और अब ऐसा भी नहीं कि आप लोगों ने क्वेश्चन सॉल्व किया और अगर पाँच छः सेकंड भी ले रहा है वो सबमिशन होने में, तब भी आपका एक्सेप्टेड माना जाएगा। पहले ऐसा हो जाता था, अब ऐसा नहीं है। और अगर आप लोग इसे सॉल्व करोगे तो आप लोगों को दो पॉइंट्स मिलेंगे, ठीक है। ये पॉइंट्स आप इकट्ठे करते रहते हो, इन पॉइंट्स से आप लोगों की रैंकिंग बढ़ती है, आप लोगों की मंथली रैंकिंग निकल के आती है, आप लोगों की ओवरऑल रैंकिंग निकल के आती है, आप लोगों की कॉलेज वाइज रैंकिंग निकल के आती है। आप लोग अपना कॉलेज बता देते हो इसके अंदर कि मेरा ये कॉलेज है, तो आप लोगों की कॉलेज के अंदर भी ये रैंकिंग बता देता है। तो आप लोग देख सकते हो कि अच्छा मैं अपने कॉलेज के अंदर ये बंदा मेरे से ऊपर है, ये बंदा मेरे से नीचे है, इस तरीके से, ठीक है। तो बहुत ही बढ़िया उस मामले में है ये, ठीक है। इसके अलावा अगर आप लोगों को क्वेश्चन को देखना है, क्वेश्चन आप लोगों से नहीं हो पा रहा है, तो डायरेक्टली GeeksforGeeks का एडिटोरियल, कम ऑन, मतलब ठीक है, डायरेक्टली आप लोगों को पता है कि कोई भी क्वेश्चन आप लोगों को सर्च करना होता है GeeksforGeeks के ऊपर आपके बहुत जल्दी आप लोगों को मिल रहा होता है, ठीक है, उसका सोल्यूशन।
इसके अलावा आप लोग अपने पुराने सबमिशंस देख सकते हो कि मैं किस तरीके से पहले मैंने किया था और अब मैं इसे किस तरीके से करने वाला हूँ। तो ये था इसका ओवरऑल इंटरफेस, काफ़ी ज़्यादा रिफाइंड इंटरफेस अब ये हो चुका है। अगेन अगर हम बात करें तो आप लोगों को स्टार्ट करना है पहले easy, then medium, then hard. तो सबसे पहले हम ईजी प्रॉब्लम्स में जाएंगे, ठीक है। कंपनीज के टैक्स को हटा देते हैं। अगर आप लोगों को इसके अंदर टॉपिक वाइज प्रैक्टिस करना है, क्योंकि वो आपको करना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले सपोज करो हम जाते हैं मैथमेटिक्स के, तो सिर्फ मैथमेटिक्स के ईजी वाले क्वेश्चन हमें करने हैं। एक बार आप लोगों ने इनफ ईजी वाले क्वेश्चन कर लिए, कब पता चलेगा भैया कि हमें कब ईजी से मीडियम जाना है। एक बार आप लोगों ने इनफ ईजी क्वेश्चन कर लिया और आपको लग रहा है कि यार ये क्वेश्चन तो देखते ही हो गया, ठीक है। जब आपको एकदम ऐसी सेंस आने लग जाए ना अंदर से, ये ना आती है धीरे धीरे करके आ जाती है। जब आपको लगने लगे कि यार ये वाला क्वेश्चन तो देखते ही हो जाएगा, तो आप लोग अपने आप ही मीडियम क्वेश्चन में शिफ्ट कर जाओगे, ठीक है। उसके बाद आप मीडियम क्वेश्चन करने लगोगे और जब आपको लगने लगे कि यार मीडियम क्वेश्चन भी देखते ही मतलब समझ में आ जा रहा है कि हाँ इसका लॉजिक तो ऐसे होने वाला है, उसके बाद आप लोगों को हार्ड में मूव करना है, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोगों को ईजी मीडियम हार्ड क्वेश्चन यहाँ पर आके प्रैक्टिस करने हैं। मल्टीपल टॉपिक्स हैं, मल्टीपल टॉपिक्स हैं, जैसे यहाँ देख लो, ठीक है, ये सारे के सारे टॉपिक्स हैं। और हाँ, सभी टॉपिक्स के बारे में पता होना जरूरी है अगर आप लोगों को इंटरव्यूज क्रैक करने हैं तो, ठीक है। तो एक एक करके सारे के सारे टॉपिक्स में जाओ, ईजी क्वेश्चन करो, देन मीडियम क्वेश्चन करो, देन हार्ड क्वेश्चन करो। अगर आप लोगों की कोई कंपनी आ रही है और अगर आप लोगों को जानना है कि इस कंपनी में किस टाइप के क्वेश्चन जनरली पूछे जाते हैं, तो भी बहुत बढ़िया वेबसाइट है। आप लोगों को बस कंपनी के टैग्स को सेलेक्ट करना है। सपोज करो अमेजोन के अंदर आ, ये मैथमेटिकल क्वेश्चन जो भी थे अमेजोन के अंदर जो भी आए थे वो सारे सारे मुझे यहाँ पर मिल जाएंगे, ठीक है, ईजी वाले। अगर आप लोगों को मीडियम वाले देखने तो आप मीडियम वाले ऐसे करके सर्च कर सकते हो। तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा मुझे इस मामले में यूआई लगा। ऊपर ही सब कुछ दिखता रहता है कि आप लोगों ने किस तरीके के फिल्टर्स लगा रखे हैं यहाँ पर, और आप लोग इन फिल्टर्स को चेंज कर सकते हो। अब बात करते हैं सेकंड चीज़ की, जिससे कि आप लोगों की कंसिस्टेंसी इंप्रूव करने में हेल्प कर रहा है GeeksforGeeks practice, which is POTD, problem of the day. ये मुझे काफ़ी कमाल का कंसेप्ट लगा। बेसिकली आप लोग यहाँ पर आकर डेली एक क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। और ये क्वेश्चन सबको दिख रहा होगा, अभी फिलहाल दिख रहा है जैसे ये largest rectangle of ones with swapping of columns allowed, ठीक है। तो काफ़ी बढ़िया क्वेश्चन है ये, हार्ड क्वेश्चन है। यहाँ पर मीडियम और हार्ड क्वेश्चन आ रहे होते हैं, तो ये एक हार्ड क्वेश्चन है। आ, सोचते हैं क्वेश्चन कैसे होगा। आ, तो बेसिकली आप लोगों को एक एरे दे रखा है जिसके अंदर जीरोस और वंस हैं। तो ये वाला क्वेश्चन ना एक्चुअली मैंने कराया हुआ है जिसके अंदर स्वैपिंग अलाउड नहीं थी, लेकिन जीरोस और वंस का रेक्टेंगल और आप लोगों को मैक्सिमम रेक्टेंगल बताना है, तो उसके लिए आप लोगों को हिस्टोग्राम मैक्सिमम एरिया इन हिस्टोग्राम वाले तरीके से आप करोगे तो रो बाय रो आप नीचे आते चलोगे। यहाँ पर स्वैपिंग ऑफ कॉलम अलाउड है, तो आप लोग एक चीज़ कर सकते हो आ, कि जो ज़्यादा स्वैपिंग आप ना सॉर्ट करते चलो। बेसिकली ये ये एक तरीका हो सकता है कि हर रो में जाओ सॉर्ट कर दो, और उसके बाद क्योंकि स्वैपिंग अलाउड है तो जो ज़्यादा ऊंचे ऊंचे रेक्टेंगल्स हैं उनको आप एक साथ एक साथ रख सकते हो और उससे आप लोग निकाल सकते हो कि क्या मैक्सिमम एरिया आ सकता है, ठीक है, क्योंकि उससे मैक्सिमम एरिया आ रहा होगा, उससे आप लोगों की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आएगी। यहाँ पे अगर आर रोज हैं सी कॉलम्स हैं तो big O of R times C times log C, क्योंकि सॉर्टिंग के अंदर सी लॉग सी लग रहा होगा आपका, ठीक है। तो बेसिकली मैं क्वेश्चंस क्यों <laughs> डिस्कस कर रहा हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से ये प्रैक्टिस ऑफ द डे है। प्रैक्टिस ऑफ द डे की खास बात क्या है कि जब आप इसके अंदर जब प्रैक्टिस कर रहे होते हो तो आप लोगों को कॉइन्स वगैरह मिलते हैं, ठीक है। और उन कॉइन्स का यूज़ करके आप लोग आ, उनको एक और चीज़, इनके यूट्यूब चैनल के ऊपर डेली वो क्वेश्चन डिस्कस भी होता है। तो अगर आप लोग स्टक हो, आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा कि किस तरीके से होगा, तो आप लोग इनके यूट्यूब चैनल पर जाके उस क्वेश्चन को देख सकते हो कि किस तरीके से सॉल्व होने वाला है वो, ठीक है। तो ये काफ़ी कूल चीज़ लगी मुझे। आ, ये रहा POTD हैंडबुक। तो यहाँ पर आप जाते हो ना तो ये गीक बिट आपको मिलते हैं, ठीक है। ये बेसिकली कॉइन्स हैं और उन कॉइन्स का यूज़ करके आप लोग ये सारी मर्चेंडाइज वगैरह और अमेजोन वाउचर कूपन्स वगैरह में निकाल सकते हो। तो मेरा छोटा भाई है, उसने एक्चुअली लिया हुआ है, ठीक है। तो काफ़ी कमाल की चीज़ मुझे ये लगती है, ठीक है। तो डेफिनेटली वर्थ चेकिंग आउट। और डेली की डेली आपकी प्रैक्टिस हो रही होगी तो आपकी कंसिस्टेंसी को ब्रेक नहीं होने देगा। आप लोगों की बेसिकली कंसिस्टेंसी इंप्रूव हो रही होगी धीरे धीरे करके अगर आप लोग एक डेली क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो तो। और उसके अलावा आप लोगों को डायरेक्टली यूट्यूब पर भी इसका सबमिशन मिल जाता है कि किस तरीके से एक्चुअली बंदा सोच रहा है इस क्वेश्चन को, तो वो भी काफ़ी कमाल की चीज़ है। ऑलराइट, तो ये था बेसिकली। इसके अलावा कुछ कुछ और चीज़ें भी हैं, लाइक कोर्सेज दे रखे हैं इन्होंने, तो GeeksforGeeks के कुछ कुछ खुद के कोर्सेज भी हैं, तो वो कोर्सेज आप लोग जाके एक्सेस कर सकते हो। गेट हायर्ड वाला एक सेक्शन इसके अंदर डाल दिया है जिसके मल्टीपल कंपनीज हायर कर रही होती हैं आजकल GeeksforGeeks के थ्रू। इसके अलावा कुछ कुछ इवेंट्स हैं आई थिंक, ठीक है, ये सारे सारे इवेंट्स हैं, कुछ कुछ लोग आते रहते हैं। uh, तो बेसिकली ये सारे इवेंट्स हैं। बट मोस्ट इंपॉर्टेंट जो था मुझे आपको बताना था कि हाँ, GeeksforGeeks के ऊपर आप प्रैक्टिस कर सकते हो। GeeksforGeeks के ऊपर बहुत सारी नॉलेज है, आप लोगों को पता होगा। आप लोग जब भी कुछ सर्च करते हो GeeksforGeeks का लिंक खुल जाता है। GeeksforGeeks के ऊपर काफ़ी सारी नॉलेज है, लेकिन उसको किस तरीके से आप लोगों को बेस्ट यूटिलाइज करना है वो मैंने आज आपको बताने का ट्राई किया है। किस तरीके से आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हो बेस्ट तरीके से, क्योंकि अगर आप लोगों ने प्रैक्टिस अच्छे से नहीं कर रखी है तो चाहे कितनी भी नॉलेज हो वो काम एक्चुअल सही टाइम पर नहीं आने वाली है, ठीक है। तो प्रैक्टिस अच्छे से करनी है, एकदम स्ट्रीमलाइन प्रैक्टिस करनी है और चीज़ें होने लग जाएंगी आपकी अपने आप ही, ठीक है। तो ये था इस वीडियो का मेन मोटिव। वीडियो बताना कैसी लगी, अगर कहीं भी अभी भी आप स्टक हो तो मेरे को ज़रूर बताना आप लोग कमेंट सेक्शन के अंदर, मैं आपकी हेल्प करने का ट्राई करूंगा। और इसी के साथ चलते हैं दूसरी वीडियो में मिलेंगे। वीडियो कर देना लाइक, चैनल कर देना सब्सक्राइब। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.